हेलो डियर स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत अपने YouTube channel commerce with Sanjeev sir में। और सबसे पहले मैं आपके लिए बता दूं कि bcom पार्ट वन में आपकी अच्छी परसेंटेज के लिए आपके साथ में हमारा channel commerce with Sanjeev sir हमेशा साथ है। किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम हो तुरंत आप हमसे शेयर कीजिए, हम पूरी पूरी आपकी हेल्प करेंगे। और ये जो वीडियो है bcom पार्ट वन के स्टूडेंट के लिए है और बहुत विकल्पीय प्रश्न, कुछ यूनिवर्सिटीज़ ने अपना जो पेपर पैटर्न है वो, आ, सेमेस्टर को, आ, एकदम सिस्टम से लाने के लिए बहुविकल्पीय मोड में कर दिए हैं पेपर, तो उनके लिए वीडियो, वीडियो बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल है। और व्यवसाय प्रबंध जो कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण थ्योरी का पेपर है, उसके बहुविकल्पीय प्रश्नों के सारे के सारे जो अल्टरनेटिव्स क्वेश्चंस होते हैं, mcq क्वेश्चंस होते हैं, मैं उनके लिए अपलोड करता रहूँगा। तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये वीडियो लगे आपके लिए हाँ कि कहीं ना कहीं वैल्यूएबल है तो इस वीडियो को लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं और, और समझते हैं सबसे अच्छे, सबसे महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्नों को जो गारंटीड पेपर में मिलेंगे ही मिलेंगे। तो शुरू करते हैं अपना पहला क्वेश्चन, बहुत ही महत्वपूर्ण है। और प्रश्न नंबर एक जो कि आपके लिए, आ, स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि देश के आर्थिक विकास के लिए प्रशिक्षित प्रबंधकों की अति आवश्यकता है, ये कथन है। यानी किसी ने एक कथन दिया है, क्या दिया है, फिर से एक स्टेटमेंट को पढ़ते हैं कि देश के आर्थिक विकास के लिए प्रशिक्षित प्रबंधकों की अति आवश्यकता है। पहला है मनमोहन सिंह का जो विकल्प दिया हुआ है, और जो, आ, दूसरा विकल्प है जे आर डी टाटा का है, और जो तीसरा विकल्प दिया हुआ है अनिल अंबानी जी का दिया हुआ है, और अगला विकल्प है राजीव गांधी जी का दिया हुआ है। इन चार में से कौन सा सही है, कई बार ये प्रश्न पूछा गया है। तो ये जे आर डी टाटा का ये विकल्प है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ये सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट है। ओके, तो ये सही कर लीजिएगा। और आप भी मेरे साथ में माइंड में क्लिक करने का प्रयास किया करो, क्योंकि मैं यहाँ टाइम नहीं देता हूँ क्लिक करने का, क्योंकि अगर दूंगा तो टाइम बहुत लगेगा। सेकंड जो क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन को देखिए, देखते हैं। कुशल प्रबंध उपयोगी होता है, किसमें उपयोगी होता है भाई? सरकारी विभागों में, संयुक्त पूंजी कंपनी में, सेना में, इनमें से सभी में। तो देखो जहां कहीं पर भी आपको सभी का ऑप्शन मिले तो उस ऑप्शन को सबसे पहले देखा करो, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है आप समझ गए होंगे, यही चौथा वाला है, यानी कुशल प्रबंध हर जगह पर ज़रूरी होता है, चाहे सरकारी डिपार्टमेंट हो, चाहे संयुक्त पूंजी कंपनी हो, चाहे सेना हो, यानी इनमें सब में ये ज़रूरी होता है। ओके, अब हम तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कह रहा विश्व में प्रबंध के बढ़ते महत्व का कारण है। देखो पूरे संसार में सबसे अधिक, अ, जो है प्रबंध को वैल्यू इसलिए दी जा रही है क्योंकि संसाधनों का उचित प्रकार से विदोहन किसके प्रयोग के द्वारा हो सकता है, प्रबंध के द्वारा हो सकता है। कोई भी अगर परिणाम हमें अचीव करना है तो उसमें प्रबंध की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। ओके, तो इसके चार विकल्प हैं। सबसे पहला है क्या, नवीनता प्रदान करना।
और सेकंड नंबर पे है परिवर्तनों की चुनौती का सामना करना, और तीसरा है व्यावसायिक समस्याओं का समाधान, और चौथे नंबर पे कह रहा इनमें से सभी ठीक हैं। तो तीसरे क्वेश्चन में फिर वही बात आ गई कि जब मैंने कहा कि इनमें से सभी या इनमें से आल हुआ करें तो उनको ध्यान से देख लिया करो, यानी ये तीनों विकल्प सही हैं, इसका भी चौथा ही सही होगा। ओके, और अगला क्वेश्चन फोर्थ नंबर के लिए क्या कह रहा है, फोर्थ नंबर में कह रहा है भारत में पूंजी निर्माण की दर को बढ़ाने के लिए आवश्यक है। भाई क्या चीज़ आवश्यक है भारत में पूंजी निर्माण की दर बढ़ाने के लिए, क्या-क्या आवश्यक है? देखो पहले नंबर पे कह रहा है निजी संस्थाओं का राष्ट्रीयकरण करना। राष्ट्रीयकरण का मतलब आप समझ रहे हो, यानी जो निजी संस्थाएं हैं वो गवर्नमेंट के हाथों में पहुंच जाएं। सेकंड में कह रहा है सार्वजनिक उपक्रमों का निजीकरण के लिए, यानी जो सार्वजनिक हैं जिसमें प्राइवेट और सरकारी दोनों आ, का अपना पैसा लगा हुआ है, तो उनका निजीकरण का मतलब है कि उनको प्राइवेट हाथों में ही पहुंचा दिया जाए। और तीसरे नंबर पर कह रहा है कुशल प्रबंध व्यवस्था। कुशल प्रबंध व्यवस्था का मतलब है कि उनका जो मैनेजमेंट है उसको और अच्छा किया जाए और जिससे कि वहाँ पर जो भी क्रियाकलाप हो रहे हैं वो और अच्छे से हो सके। और चौथे नंबर पे है विशाल स्तरीय उत्पादन। तो भैया विशाल स्तरीय उत्पादन कर लोगे, मैनेजमेंट ठीक नहीं होगा तो कर क्या पाओगे। तो उम्मीद है कि आप चारों में से अपने माइंड में क्लिक कर चुके होंगे कौन सा है इसका सही आंसर है थर्ड वाला। ये इसका जो कुशल प्रबंध व्यवस्था है, जब कुशल प्रबंध व्यवस्था होगी, चाहे निजी हो चाहे सार्वजनिक हो चाहे कहीं का हो, उसमें आपके लिए सफलता मिलनी ही मिलनी है। अगला पाँचवें नंबर पे जो क्वेश्चन है वो उसमें पाँचवें में देखो क्या कह रहा है, कह रहा है अनुभवी एवं प्रशिक्षित प्रबंधक आवश्यक होते हैं। भैया कहाँ आवश्यक होते हैं, क्या कहना चाह रहा है ये? नंबर एक, तीव्र औद्योगिकरण के लिए, तीव्र औद्योगिकरण करने के लिए। और अगला कह रहा है देश के सर्वांगीण विकास के लिए। तो भाई देश का सर्वांगीण विकास में अनुभवी और प्रशिक्षित प्रबंधक आवश्यक हैं और तीव्र औद्योगिकरण के लिए भी तो यहाँ पर हैं। और जब ये दो सही हो रहे हैं तो देखो सभी के लिए आ गया होगा। और तीसरे नंबर कह रहा है सामाजिक उद्देश्यों की पूर्ति के लिए, और चौथे में कह रहा है इनमें से सभी के लिए। तो उम्मीद है कि आप समझ चुके होंगे कि जब सभी का ऑप्शन दिया हुआ होता है तो मोस्टली अगर दो विकल्प सही हो रहे हैं तो आपको तुक्का तुक्का कह लें या एडजेक्ट कह लें, आपको सभी वाले पे ही लगाना होता है। और छठे नंबर पे जो क्वेश्चन है हमारा दिया हुआ वो देखो क्या कह रहा है, भारत में कुशल प्रबंध के महत्व में निरंतर वृद्धि का कारण है। भाई कौन सा कारण है? विकास योजना का क्रियान्वयन, ठीक है, ये तमाम जो डेवलपमेंट प्लानिंग्स जो चलती हैं उनका कार्यान्वयन करने के लिए। दूसरा है विदेशी प्रतिस्पर्धा का सामना करने के लिए, विदेशी प्रतिस्पर्धा कहते हैं बहस के लिए, ठीक है, यानी जो फॉरेन से हम लोग अपने आप की तुलना करते हैं। अगला है तीसरे नंबर पे आधुनिक तकनीकियों के लिए, और चौथे नंबर पे इनमें से सभी के लिए। तो उम्मीद है कि समझ चुके हो कि जब इनमें से सभी लगा हुआ है तो जाहिर सी बात है कि मोस्टली सभी ही होगा इसका। तो ये यहाँ पर हमारे कितने अच्छे क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं।
क्वेश्चन नंबर सेवन स्टार्ट होता है और सेवन क्वेश्चन में कह रहा है कि अच्छे जो प्रबंध हैं, सॉरी एक सेकंड के लिए, क्वेश्चन नंबर सेवन में कह रहा है, क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर सेवन के लिए, कह रहा है कि अच्छे अच्छे प्रबंध के बिना एक सरकार रेत पर बने मकान के समान है। तो ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में ये क्वेश्चन आया हुआ है। ये हेनरी, इसके कौन-कौन से विकल्प हैं? पहला विकल्प है जे एम कीन्स ने, कि जे एम कीन्स ने ये बात कही थी, और जो दूसरा विकल्प है तो आ, वो है हेनरी फेयोल का, कि हेनरी फेयोल ने कहा, और तीसरे नंबर पे राष्ट्रपति रूजवेल्ट का है, और चौथे नंबर पे महारानी एलिजाबेथ का है। तो इन चारों विकल्प में से कौन सा विकल्प सही है सातवें नंबर में? तो मैं बताऊं, ये राष्ट्रपति जी ने ये बात कही थी कि अगर ये कोई भी मैनेजमेंट होता है कहीं पर, अगर अच्छा प्रबंध नहीं है तो जो गवर्नमेंट है वो भी रेत पर बने हुए मकान के समान है, यानी कभी भी ढह सकती है। तो मैनेजमेंट का होना बहुत ज़रूरी है, चाहे गवर्नमेंट हो, चाहे हमारा कहीं पर प्रबंध हो या कोई संस्था हो किसी भी प्रकार की, तो वहाँ पर मैनेजमेंट का मजबूत होना बहुत ज़रूरी है। आठवें क्वेश्चन में कह रहा है, जो क्वेश्चन नंबर एट है, एट क्वेश्चन में आ, कि आ, कोई भी संस्था बिना प्रभावी प्रबंध के अधिक समय तक सफल नहीं हो सकती। यानी प्रभावी का मतलब आप समझते हो, प्रभावी का मतलब होता है जो दूसरे पर प्रभाव छोड़े। तो ये हर जो पहला है जॉर्ज आर टेरी का है विकल्प, कि टेरी जी ने ये बात कही थी। दूसरे नंबर पे जो दिया हुआ है हर्बर्ट एंड बेसन का है, और जो तीसरे नंबर विकल्प है वो ड्रकर महोदय ने दिया है, और जो चौथे नंबर पे है ओलिवर शेल्डन का है। तो इसका जॉर्ज आर टेरी, ये ओलिवर शेल्डन तो है नहीं, जॉर्ज आर टेरी ये है इसका, तो जॉर्ज आर टेरी वाला जो विकल्प है ये सही है, तो इसके लिए आप लगा दीजिएगा। और इस तरह से ये क्वेश्चन हमारे पूरे होते हैं, और इन क्वेश्चंस के लिए आगे से एक बार और रिपीट करके देख लेंगे जिससे कोई प्रश्न छूटने ना पाए। ओके, तो कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर आप कमेंट में लिखिएगा, और हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।